वेलकम स्टोरेंट्स अफ लास टू तोड़ा एम गोईंग टू स्टार चैप्टर फाइब टाइपस ओफ फैमिलीज फैमिलीज के प्रकार, कितने प्रकार के परिवार होते हैं फादर, मदर एंड देर चिल्रेन मेक अ फैमिली फैमिली किससे बनती है? फादर, मदर और उनके बच्चे, उनके चिल्रेन जो होते हैं कि सब मिल करके एक फैमिली बनाते हैं और फैमिली के जितने भी मेंबर्स होते हैं फैमिली में जितने लोग रहते हैं वो सब मेंबर्स होते हैं फैमिली के फैमिली के जितने भी मेंबर्स होते हैं वो एक दूसरी को लव करते हैं, प्यार करते हैं and care और उनकी देख रेख करते हैं, उनकी देख भाल करते हैं जैसे कि आपके भी family में लोग आप से, आप और बाकी लोग एक दूसरी को प्यार करते होंगे एक दूसरी की देख रेख करते होंगे Children love and obey their parents and children, बच्चे जो होते हैं, they love their parents and they obey their parents, obey means बात मानना, आग्या का पालन करना Father works and earns money, father क्या करते हैं, father works works means father क्या करते हैं, father job करते हैं, service करते हैं, father duty करते हैं and earns money, और money कमाते हैं, means पैसे कमाते हैं वो क्यों काम करते हैं, duty क्यों जाते हैं, office क्यों जाते हैं सर्विस क्यों करते हैं पैसे कमानी के लिए Mother manages the house और वो जब duty करने जाते हैं अपने office जाते हैं तो आपके घर की देखरी कौन करता है आपकी Mother She looks after the children too और वो means आपकी ममा means Mother, family में जो Mother होती है वो बच्चों की भी देखपाल करती है In some families कुछ families में क्या होता है Mothers also work to earn money कुछ families में तो Mother भी work करने जाती है पैसे कमाने के लिए जैसे आपने अपनी टीचर्स को तो देखाई होगा टीचर्स भी किसी की ममा है ना किसी की मदर है वो सब लोग भी आती है ना पढ़ाने के लिए जॉब करने के लिए There are different types of family अभी हम पढ़ेंगे कि family के कई प्रकार होते हैं कई तरह की family होती है They may be small Family छोटी भी हो सकती है And family nuclear हो सकती है Joint हो सकती Extended और foster भी हो सकती है अब ये सब types जो भी आपने पढ़ा है इसको हम details में पढ़ेंगे आगे सबसे पहरे हम पढ़ेंगे A small family Small family क्या होती है See children This is a picture of a small family ये एक small family का picture है Small family क्या होती है जिस family में 3 और 4 members होते है Members मैंने भी बताया ना परिवार में फैमिली में जो भी लोग होते हैं वो members है जैसे अपने फैमिली देखा इस family में 4 members है 1, 2, 3, 4 So ये सब family के members हो गए तो ऐसी family जिसमें 3 या 4 members होते हैं उसको small family कहते हैं इसको क्या कहते हैं? Small family और ऐसी family जिसमें husband wife हो और जिसमें बच्चे ना हूं ऐसी family भी small family होती है A small family A family of 3 और 4 members ऐसी family जिसमें 3 या 4 members होते हैं Is a small family ऐसी family को हम क्या कहते हैं? Small family कहते हैं Husband and wife with no children और ऐसी family जिसमें husband wife और बच्चे ना हूं ऐसी family small family होती है Students please see This is the picture of a big family ये एक big family का picture है देखिए ये family big है ना अभी आपने जो picture देखा था वो small family थी उसमें 4 ही members थे अभी आप देखेंगे इसमें 1, 2, 3, 4, 5, 6 इसमें 6 members हैं इस family में 6 members हैं तो ये big family हो गई A big family A family of 5 or more members is a big family अभी आपको ध्यान में रखना है ये ऐसी family जिसमें 5 members हों या उससे जादे members हों more than 5 तो ऐसी family को उनकिया कहते हैं बिग family कहते हैं अभी आप देखेंगे ये एक nuclear family की picture है This is a picture of nuclear family nuclear family क्या होता है ऐसी family जिसमें मम्मी हों पापा, मिस मदर हों, फादर हों और उनके children हों जो इतनी लोग मिलकर के साथ रहते हैं वो nuclear family होती है अब ऐसी family small भी हो सकती है big भी हो सकती है a nuclear family a family in which only the mother, father and their children live together ऐसी family जिसमें मम्मी, पापा और उनके बच्चे साथ साथ रहते हों is a nuclear family ऐसी family को nuclear family कहते हैं it may be small or big यह छोटी family भी उसे हो सकती है big family भी हो सकती है small भी हो सकती है और big भी हो सकती है अब सी children इस इस पिक्चर आफ जोइन फैमिली यह जोइन फैमिली है जोइन फैमिली का नाम तो सुना ही होगा अपनी कई लोगों को कहते हूँ जोइन फैमिली में रहता हूँ या रहती हूँ तो यह जोइन फैमिली है जोइन फैमिली मीज जिसमें आपके grand parents रहते हूँ दादा, दादी uncle, aunt, mommy, papa और आपके cousin cousin मीज आपके uncle, aunt के बच्चे so that family is the joint family ऐसी family को क्या कहेंगे joint family एसी family जिसमें आपके दादा, दादी रहते हूँ मम्मी, पापा रहते हूँ uncle, aunt रहते हूँ और उनके बच्चे रहते हूँ ऐसी family को हम joint family कहते हैं joint family is usually a big family यह अधिकतर big family ही होती है क्योंकि इतने members इसमें रहते हैं तो यह big family ही होती है joint family an extended family extended family क्या है the members or other than your nuclear family the members other than your nuclear family living together with you or separately make an extended family extended क्या है जिस जो nuclear family अभी आपने पड़ा ना ममी, पापा और बच्चे इसके अलावा अगर कोई family में रहता है चाहे हो आपके साथ रहता हो या फिर separate रहता हो, अलग रहता हो तो ऐसी family को extended family क्याते है a foster family अभी foster family के बारे में पढ़ेंगे क्या है when husband and wife जब husband और wife और a lady और a man adopts a child, जब family में husband wife हो, या कोई भी lady और man हो, कोई भी आदमी हो कोई औरत हो, और वो किसी बच्चे को adopt करके, किसी child को adopt करके रहे, then they become the foster parents तो ऐसे parents को हम क्या कहते है foster parents कहते है और ऐसी family को हम क्या कहते है, foster family कहते है, जब हम किसी बच्चे को ले करके, कोई ममी पापा, कोई भी औरत या पुरुष बच्चे को adopt करके गोद ले करके रहते हैं, तो ऐसे parents को हम foster parents कहते है ऐसी family को हम foster family कहते हैं, here are some words that describe the relations in the family, अभी आप कुछ words के बारे में पढ़ेंगे, जो family में relation को दिखाते हैं, बताते हैं कि किसे क्या relation होता है, जैसे grandparents, जो picture भी देख रहे हैं, दादा दादी, grandparents means दादा दादी और नाना नानी, means आपके मम्मी पापा के parents जो होते हैं, वो आपके grandparents होते हैं यानि कि नाना नानी भी grandparents हैं और दादा दादी भी grandparents हैं, parents of your mother means your mother's parents, means mother's mommy and mother's papa are your grandparents and father's are your grandparents and father's mommy and papa are your grandparents, you are their grandchild और आप क्या होनों के, you are their grandchild means आप उनके grandchild हैं, जिसको नाती पोते कहते हैं अंकल, फैमिली में अंकल भी होते है If your mother or father has a brother He is your uncle अगर आपकी ममी या पापा के भाई है तो उनको हम क्या कहते हैं अंकल कहते हैं पापा के भाई जो आपके चाचा लगेंगे वो पापा के भाई हैं उनको अंकल आप कहेंगे और ममी के भाई जो मामा लगते हैं उनको भी हम अंकल ही कहते हैं अंट If your mother or father has a sister अगर आपकी मदर की कोई sister है या आपके फादर की कोई sister है मदर की sister को आप क्या कहते हैं मौसी कहते हैं और फादर की sister जो होती हैं उनको क्या कहते हैं वो बुगा होती है आपकी तो ये बुगा और मौसी को भी हम aunt कहते हैं तो आपकी क्या हो गई she is your aunt cousin cousin कौन होते है if your aunt and uncle have children अगर aunt और uncle के uncle और auntie, aunt means auntie auntie जो आप कहते है न uncle और auntie के children अगर उनके बच्चे हैं तो uncle और auntie के बच्चे आपकी क्या होए cousins हो गए the last sentence अभी last sentence में आपको क्या बताया गया है we generally meet our relatives on different occasions हम generally क्या होता है अपने relatives से कब मिलते हैं different occasions पे मिलते हैं या कोई festival होता, कोई program होता कोई occasion होता, means कोई program होता है कोई festival आता है तो उसमें हम अपने relative से मिलते हैं ठीक है so our chapter is completed ये chapter 5 आपका complete हो गया इस chapter में आपने क्या पढ़ा family के बारे में पढ़ा कि मम्मी, पापा और उनके बच्चे मिलकर के एक family बनाते है family कई तरह की होती जैसे small family होती है big family होती है, nuclear family होती है foster family होती है, extended family होती है joint family होती है तो आपको ये सब revise करना है कि किस family में कितने members होते हैं किस type की family को क्या कहते हैं और अभी आपने पढ़ा ना कि family में कुछ members होते हैं जिनका आपसे relation होता है जो यहां बताया गया grandparents, uncle, aunt, cousin अभी आपने पढ़ा ना ये ऐसे members हैं जिनका आपसे relation होता है कुछ ना कुछ तो इनको भी आपको पढ़ेंगे और revise करेंगे और last में आपने पढ़ा है कि हम अपने relative से कब मिलते हैं हम relative से तब मिलते हैं जब कोई occasion होता है, कोई program होता है कोई festival होता है तो सब लोगी एक साथ ही कठा होते हैं और enjoy करते हैं So, our chapter is completed children We will meet again in the next video and till then तब तक आपको क्या करना है revise the chapter well take the help of your elders अपने elders की help लेजिये and read it again and again और बार बार इसको पढ़के समझने के कोशिश कीजिये Thank you children